हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत करता हूँ आपके यूट्यूब चैनल Engineer Munda में। आज हम बात करने जा रहे हैं cloud based kitchen. Cloud based kitchen क्या होता है, इसकी कॉस्टिंग क्या आती है, इसके बेनिफिट क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, आप इसमें कितना कॉस्ट कंट्रोल कर सकते हैं और कस्टमर से कितना डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं। Step by step by हिंदी। जो क्लाउड बेस्ड किचन का मेन्यू होता है ये आपको सबसे पहले इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपको किस तरीके की क्यूजिन रखनी है, कॉन्टिनेंटल रखनी है, चाइनीज़ रखनी है, इंडियन रखनी है, पिज़्ज़ा रखना है, बर्गर रखना है, एक्सेट्रा। और दूसरी चीज़ होती है आपकी लोकेशन, आप कौन सी जगह इसे खोल रहे हो। आप अगर ऐसी जगह रेस्टोरेंट खोलते हो, cloud kitchen रेस्टोरेंट ऐसी जगह खोलते हो जहाँ पे स्टूडेंट एरिया नहीं है या कस्टमर्स ही नहीं है, तो उस जगह पे आपका अगर रेस्टोरेंट चलेगा वो पॉसिबिलिटीज़ तो बहुत कम है। आप अगर ऐसी जगह खोल रहे हो जहाँ पे पॉपुलेशन ही बहुत कम है, अब अगर आपने कॉलेज के नियर बाय खोला, स्कूल के नियर बाय खोला, ऑफिसेज़ के नियर बाय खोला, तो आपका क्लाउड के बेस्ड किचन जो है ज़्यादा चलेगा। ऑर्डर्स आएंगे, दोपहर में अलग ऑर्डर्स आएंगे, शाम को अलग ऑर्डर्स आएंगे, सुबह अलग ऑर्डर्स आएंगे। तो ये सबसे पहले मेजर रोल प्ले करता है क्लाउड के किचन के अंदर। ये आपका डिलीवरी रेडियस होता है वो 10 से 15 किलोमीटर तक आपका कवर करता है स्विगी जोमेटो के थ्रू, और या आप अपने पर्सनल डिलीवरी बॉय के थ्रू करवाते हैं तो 15 से 20 या 25 किलोमीटर भी डिलीवर कर सकता है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी शॉप। आप किस जगह से cloud kitchen चला रहे हैं, या तो आप अपने घर से चला रहे हैं तो आपके पास रेंट, रेंट का आपके कोई बर्डन नहीं होगा। फिर घर के अंदर आपको क्या कहते हैं कमर्शियल इक्विपमेंट्स लेने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी सारी कॉस्ट कटिंग आपकी हो जाएगी। इफ़ आप शॉप पे मूव ऑन करते हैं या आप शॉप से ही स्टार्ट करते हैं तो आपको सबसे छोटी शॉप आपको लेनी पड़ेगी दस से चौदह, दस बाई चौदह फुट की, तो एक सौ चालीस स्क्वायर फुट की आपकी सबसे छोटी शॉप चाहिए, जिसका मिनिमम से मैक्सिमम, मिनिमम आपका आठ हज़ार रुपये रेंट हो सकता है, मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये हो सकता है। हमने मैक्सिमम के हिसाब से रेंट कैलकुलेट किया है कि पंद्रह हज़ार रुपये हमारा रेंट होगा। पंद्रह हज़ार रुपये के रेंट के हिसाब से आप छः महीने का रेंट उसके अंदर लगा के चलेंगे, क्योंकि छः महीने आपकी सेल होती है, प्रॉफिट होती है, नहीं होती है, तो छः महीने तो आपको कम से कम घर से ही देना है। दो महीने के आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जो आपको शॉप लेते वक्त आपको ओनर को देनी पड़ती है, प्लस आधे महीने का ब्रोकरेज, ये भी नेसेसरी है। ये खर्चे नेसेसरी हैं, जिसका आपका खर्चा होगा छः महीने का अप्रॉक्सीमेटली एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये। अप्रॉक्स हमने एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये लगाया। इसके अंदर अगर आप ब्रोकरेज बता, बचाते हैं तो आप बचा सकते हैं। आप दो मंथ की सिक्योरिटी के अंदर ओनर से निगोशिएशन करके दस पंद्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये एक मंथ की सिक्योरिटी करा लेते हैं, वो भी आपकी निगोशिएबल है। तो ये कम और ज़्यादा ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। इवन आपका रेंट जो है पंद्रह हज़ार की जगह आठ हज़ार है तो ये कॉस्टिंग कम हो जाएगी। तो कौन कौन से Licence Required होते हैं? Gst और Food license, ये मैंडेटरी लाइसेंस है जो आपको चाहिए। Gst लाइसेंस के लिए आपको डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड होंगे वो Electricity Bill Required होगा, फोटोग्राफ और एनओसी रिक्वायर्ड होगी। और Food license के लिए भी आपको सेम डॉक्यूमेंट अप्लाई होंगे। आपका Gst डॉक्यूमेंट जो है अगर आप ब्रोकर के थ्रू करवाते हैं तो इन सब के ब्रोकर आपसे पाँच से छः हज़ार रुपये चार्ज कर लेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Gst लाइसेंस भी आप खुद फिल कर सकते हैं, Food license भी आप खुद फिल कर सकते हैं। तो इसके एक जो कॉस्ट आएगा वो सौ रुपये ही आएगा। अगर आप चार से पाँच हज़ार रुपये ब्रोकर से कराते हैं तो वो और ऐड कर लीजिए। मेरे हिसाब से वो नेसेसरी नहीं है। लिंक डिस्क्रिप्शन में ईजी प्रोसेस है, आप किसी भी वीडियो को देखकर उसको खुद भर सकते हैं।
Electricity bill, हमने छः महीने का रेंट एज्यूम किया था कि हम लेके चल रहे हैं, छः महीने का Electricity Bill भी लेके चलेंगे। एवरेज Electricity Bill छः हज़ार रुपये हमारा कमर्शियल के अंदर आता है, अठारह से बीस रुपये यूनिट है, तो छत्तीस हज़ार रुपये हमने Electricity Bill की एक अलग रख दी है। Electricity Bill आपका कम और ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि आपकी यूसेज कैसी है, आप स्टार्ट किया है तो आपकी यूसेज कम है या स्टार्ट किया है तो आपकी यूसेज ज़्यादा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से यूसेज करते हैं। Equipment cost, सबसे पहले आपको कमर्शियल बर्नर चाहिए होगा जो दस से पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में आएगा, डबल वाला, ये आपको चाहिए ही होगा। आप कोई भी क्यूजिन रखते हैं ये बर्नर आपको चाहिए ही चाहिए। ग्राइंडर, ग्राइंडर भी आपको चाहिए होगा, मिक्सर ग्राइंडर जो आपको शेक्स वगैरह बनाने के लिए चाहिए होगा, प्यूरी वगैरह बनाने के लिए आपको इसकी रिक्वायरमेंट होगी। फिर आपको डीप फ्रायर चाहिए होगा, फ्राई करने के लिए चीज़ों को डीप फ्रायर की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे फ्राइज़ बना रहे हैं, आलू के फ्राइज़ बना रहे हैं, चिकन नगेट्स वगैरह बना रहे हैं, या कोई टिक्की फ्राई करनी है तो आपको डीप फ्रायर चाहिए होगा जो अठारह सौ से लेके पच्चीस सौ तक आ जाएगा कमर्शियल। फिर आपको रेफ्रिजरेटर चाहिए होगा, रेफ्रिजरेटर आप चाहें तो क्या कहते हैं कमर्शियल भी ले सकते हैं और नॉन कमर्शियल भी ले सकते हैं, वो आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है। डीप फ्रीजर आपको चाहिए होगा जो आठ हज़ार से लेके सोलह हज़ार तक बड़े आराम से आ जाता है, नया भी और पुराना भी। कमर्शियल चिमनी आपको चाहिए होगी, चिमनी की कॉस्ट दस हज़ार रुपये से लेके पच्चीस हज़ार रुपये होती है, लेकिन मिनिमम आपकी तेरह हज़ार रुपये लगेगी इतनी शॉप में। सैंडविच ग्रिलर जो है आपका पंद्रह सौ से लेके पंद्रह हज़ार तक आता है, वो आपका डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की क्विजिन बना रहे हैं तो उसी हिसाब से। माइक्रोवेव आपका चार हज़ार से लेके साढ़े पाँच छः हज़ार तक आ जाता है, लेकिन पाँच हज़ार वाला on an average microwave sufficient है। उसके बाद में आपको कमर्शियल पिज़्ज़ा ओवन ग्रिलर चाहिए होगा, ये आपका मेजर रोल प्ले करेगा। इवन आप अगर पिज़्ज़ा का रेस्टोरेंट खोल रहे हैं, इटालियन रेस्टोरेंट खोल रहे हैं, कॉन्टिनेंटल खोल रहे हैं तो भी, क्योंकि पिज़्ज़ा ग्रिल करने के लिए आपको ये चाहिए होगा। इवन आपको सैंडविच वगैरह के ग्रिल करने के लिए भी चाहिए होगा, अगर आप चीज़ी सैंडविच बना रहे हैं, आप केक वगैरह बेक कर रहे हैं तो भी आपको इसकी कमर्शियल पिज़्ज़ा ओवन ग्रिलर की रिक्वायरमेंट होगी। केक बेक करने के लिए आपको ग्रिलर चाहिए होता है। चिकन वगैरह को ग्रिल करना है तो भी उसके लिए आपको ग्रिलर चाहिए होता है। तो कमर्शियल जो ग्रिलर है ये आपका मेजर रोल प्ले करेगा। ये आपका छः हज़ार रुपये से लेके बीस हज़ार तक आता है, लेकिन पंद्रह हज़ार वाला सफिशिएंट होता है। बीस लीटर के पानी के दो जार चाहिए होंगे। आप चाहे तो दो जार रख सकते हैं, आप चाहे तो वाटर डिस्पेंसर भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर है। हमने वाटर डिस्पेंसर जो है कैलकुलेट नहीं किया, हमने दो जार कैलकुलेट करें तो पाँच सौ रुपये के अराउंड आपके दो जार आ जाएंगे। उसके बाद में यूटेंसिल्स के लिए आपको बर्तन वगैरह के लिए पच्चीस हज़ार रुपये हमने लिए हैं। कढ़ाई है, मोमोज़ वगैरह के लिए आपको ज़रूरत होगी या और पैन वगैरह आपको ज़रूरत होगी तो उसके लिए हमने पच्चीस हज़ार रुपये रखे हैं। ये कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं। दो सिलेंडर आपको लेने ही लेने हैं। ग्रिलर अगर आप इलेक्ट्रिक वाला लेते हैं तो, तो बिजली से चल जाएगा। अगर ग्रिलर इलेक्ट्रिक वाला नहीं लेते हैं तो आपको सिलेंडर चाहिए होंगे, बर्नर के लिए आपको चाहिए होंगे और एक एक्स्ट्रा के लिए चाहिए होगा। स्टील टेबल आपको दो चाहिए होंगे जिसके ऊपर आप चॉपिंग वगैरह, कटिंग वगैरह सामान रखेंगे। उसके बाद में सिंक, आपको सिंक भी चाहिए होगा। आठ हज़ार से लेके बारह हज़ार रुपये तक सिंक आ जाता है। वो आपको डिपेंड करता है कि आपको नया लेना है पुराना लेना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। Equipment cost है वो one lakh eighty four thousand हमारी Equipment cost है जो हमने कैलकुलेट करी है।
Packing Material, Packing Material आपका मेन मेन जो है आपका वो करता है, आपका मेन रोल प्ले करता है, because आप कस्टमर तक नहीं जा रहे हैं, कस्टमर आप तक नहीं आ रहा है। Cloud kitchen के अंदर आप कहीं से भी किसी भी जगह से क्या कहते हैं आप अपना खाना बना सकते हैं, चाहे गंदी जगह से बना रहे हैं चाहे अच्छी जगह से बना रहे हैं, वो कस्टमर को नहीं पता है। तो आपकी Packing Material जो है वही कस्टमर को अट्रैक्ट करेगा कि आपका खाना कैसा है कैसा नहीं है। सबसे पहले पैकिंग है वो खोलेगा, पैकिंग अच्छी है, बहुत अच्छी है, खाना उसे एकदम फ्रेश मिला, गर्म मिला, पैकिंग अट्रैक्टिव है, तो Packing Material major role play करता है। आपको बाउल्स वगैरह चाहिए होंगे, रेक्टेंगुलर बाउल्स, स्क्वायर बाउल्स। अगर आप इंडियन रख रहे हैं तो बाउल्स वगैरह के अंदर आपको दाल वगैरह देनी होगी, दाल मखनी हो गई, अलग अलग बटर चिकन वगैरह के लिए बाउल्स चाहिए होंगे। इवन आप इटालियन रखते हैं तो पास्ता के लिए आपको चाहिए होंगे। शेक्स वगैरह का रेस्टोरेंट हो, शेक्स वगैरह के लिए आपको ग्लास चाहिए होंगे ढाई सौ एम एल का, साढ़े तीन सौ एम एल का। पिज़्ज़ा बॉक्सेस चाहिए होंगे। अगर पिज़्ज़ा का रेस्टोरेंट है तो नाइन इंची का, दस इंची का, बारह इंची का, चौदह इंची का, जितने साइज़ के आपके पिज़्ज़ा होंगे उसी साइज़ के आपको बॉक्सेस चाहिए होंगे। बटर पेपर चाहिए होगा सैंडविच वगैरह के लिए, सैंडविच के लिए, रैप के लिए, बर्गर्स के लिए, इवन रोटी वगैरह पैक करने के लिए आपको बटर पेपर चाहिए होगा। टिश्यू पेपर आपको रिक्वायरमेंट होते हैं, हर ऑर्डर में जाएंगे टिश्यू पेपर। प्लास्टिक स्ट्रॉस चाहिए होंगे आपको शेक्स वगैरह के साथ सर्व करने के लिए। पैकिंग पेपर चाहिए होंगे, पैकिंग के लिए पॉलीथीन भी यूज़ कर सकते हैं, पेपर बैग भी यूज़ कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप क्या यूज़ कर रहे हैं। अल्मोनियम फॉइल आपको खुद के लिए भी यूज़ होती है और क्लियर फॉइल भी खुद के लिए भी रेस्टोरेंट में यूज़ होती है। सामान पैक करके आपको फ्रीजर में रखना है, रेफ्रिजरेटर में रखना है तो उसके लिए भी आपको यूज़ होती है। इसकी कॉस्टिंग हम लोगों ने लगाई है तीस हज़ार रुपये। ये अराउंड आपकी Packing Material की कॉस्टिंग आएगी। ये Packing Material इकट्ठा ही आएगा तो तीन से चार मंथ आपका चल सकता है। अगर आपके ऑर्डर्स कम है तो ये आपका छः महीने भी चल जाएगा, वो डिपेंड करता है आपके ऑर्डर्स के ऊपर और आप किस टाइप का मेन्यू बना रहे हैं उसके ऊपर। Overhead cost, overhead cost का आपका फूड का मटेरियल कॉस्टिंग के लिए, जैसे आपका बर्गर है तो बर्गर के लिए आपको टिक्की पहले से ला के रखनी पड़ेगी। सैंडविच के लिए सब्जियां वगैरह आपको लानी पड़ेंगी डेली बेसिस पे। चीज़ वगैरह एक दो किलो वाले चीज़ के कमर्शियल पैकेट आते हैं। अगर रेस्टोरेंट है ग्रेवी वगैरह आपको ला के रखनी पड़ेगी, और डिफरेंट डिफरेंट सॉसेज ला के रखनी पड़ेंगी, मेयोनीज़ वगैरह आपको ला के रखनी पड़ेगी। इन सब के लिए आपको मटेरियल कॉस्ट चाहिए तो चालीस हज़ार रुपये के अराउंड आपका मटेरियल कॉस्ट लेके चले हम लमसम में, वो भी आपका दो से तीन महीने चल जाए, तीन महीने से ज़्यादा भी चल जाता है, लेकिन हमने दो महीने का अज्यूम किया है। स्टाफ की सैलरी, शेफ़ की सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये और हेल्पर की सैलरी बारह हज़ार रुपये। शेफ़ की सैलरी में अनट्रेंड शेफ़ लेने की ज़रूरत नहीं है, वो बहुत ज़्यादा नुकसान देता है और आप उसे सिखाने की कोशिश करेंगे वो सीख भी जाएगा, लेकिन वो छुट्टी करता है या ऐसी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आती हैं, जिस दिन उसने छुट्टी कर ली तो उस दिन आपके लिए प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। तो ऐसी गलती मत करना, ट्रेंड शेफ़ लेना और हफ्ते के अंदर एक छुट्टी डिसाइड करना कि एक छुट्टी रखनी ही रखनी है।
डिलीवरी बॉय, आपको एक डिलीवरी बॉय चाहिए होगा। अगर आप खुद से डिलीवरी कर रहे हैं तो एक आपको डिलीवरी बॉय चाहिए होगा। आप स्टार्टिंग के अंदर हेल्पर से डिलीवरी करवा सकते हैं और उससे किचन वगैरह की सफाई वगैरह भी करवा सकते हैं। उसके बाद में आप ये डिलीवरी बॉय रख सकते हैं। बारह हज़ार रुपये के अराउंड हेल्पर है और बारह हज़ार रुपये के अराउंड हमने डिलीवरी बॉय एज्यूम किया है। टोटल सब कॉस्ट है सेवेंटी नाइन थाउजेंड। आपको क्या कहते हैं, किसके थ्रू डिलीवरी करवाओगे, स्विगी के थ्रू करवाओगे, जोमेटो के थ्रू करवाओगे, डुंजो के थ्रू करवाओगे, तो इनकी फीसिस। स्विगी जो है अपने आपको रेस्टोरेंट ज्वाइनिंग के लिए तीन हज़ार रुपये लेता है। जोमेटो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जुंडो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और थर्टी परसेंट ये कमीशन चार्ज करते हैं सारे ही। कोई ट्वेंटी एट करता है, कोई ट्वेंटी नाइन करता है, कोई थर्टी करता है, थर्टी से ऊपर नहीं है। सौ रुपये के, सौ रुपये के ऑर्डर के अंदर तीस, तीस रुपये ये लेके चले जाएंगे तो सत्तर रुपये आपको मिलेंगे। सत्तर रुपये के अंदर आपकी कॉस्टिंग प्लस आपका प्रॉफिट, वो दोनों चीज़ें इंक्लूड रहेंगी। ये हमने एज्यूम किए हैं तीन हज़ार रुपये। Marketing and data, marketing and data ये आपका मेजर रोल प्ले करता है क्योंकि आपके पास में कस्टमर आपको आके देख नहीं सकता है, तो आपको कस्टमर का डाटा भी चाहिए, तो उसके लिए आपको पॉइंट ऑफ सेल लगाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल petpooja का या स्ट्रॉबेरी का, petpooja का पॉइंट ऑफ सेल दस हज़ार रुपये का है तो वो बहुत सस्ता पड़ता है। इसके साथ में आपकी इंटीग्रेशन swiggy जोमेटो में हो जाएगी, आप इंस्टेंट मेन्यू चेंज कर सकते हो। अपने आप मेन्यू चेंज किया आपने फटाफट से और उसको स्विगी जोमेटो पे इंटीग्रेट कर दिया। इसमें आपको स्वैपिंग मशीन वगैरह की फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी। इवन इनका खुद की एक आपकी वेबसाइट भी बना देंगे दस हज़ार रुपये के अंदर, जिसमें आप कस्टमर से ऑर्डर ले सकते हैं। ऐप तो नहीं बनाएंगे लेकिन आपकी वेबसाइट ज़रूर बना देंगे। उसके बाद में पेड प्रमोशन, आप पेड प्रमोशंस कीजिए अपने रेस्टोरेंट के यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, न्यूज़पेपर में, बैनर्स में, पम्पलेट वगैरह बना के न्यूज़पेपर्स में और बन, लगाइए, डाल डलवाइए अपने पंद्रह किलोमीटर के रेडियस के अंदर। इसका आपका खर्चा कुछ ज़्यादा नहीं आता। बैनर्स खर्च बनाने का खर्चा दस से पंद्रह हज़ार रुपये, डलवाने का खर्चा तीन से चार हज़ार रुपये आता है। यूट्यूब की प्रमोशन या फेसबुक की प्रमोशन के लिए हमने चार चालीस हज़ार रुपये के अराउंड लिए हैं छः महीने के, और ये भी आपका पाँच से छः हज़ार रुपये इनफ है पर मंथ का, इससे ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा और इससे आपकी अच्छी टारगेट ऑडियंस आपको मिल जाएगी। ये पचास हज़ार रुपये हमने इसकी कॉस्टिंग ली है मार्केटिंग एंड डाटा की। इसके अंदर आपका पॉइंट ऑफ सेल भी आ रहा है और प्रमोशंस भी आ रहे हैं, इसमें भी आपका बच जाएगा। लेकिन हम पचास हज़ार रुपये लेके चलते हैं छः महीने के लिए क्योंकि ये मेजर रोल प्ले कर रहा है। कस्टमर्स को आपको टारगेट करना है, आपके खाने को टारगेट करना है, आपको याद दिलाना है कि हम यहाँ पर हैं, तो उसके लिए आपको प्रमोशंस करनी ज़रूरी है। यूट्यूब की प्रमोशन के अंदर आप छोटी सी वीडियो आपको अपने ही रेस्टोरेंट के खाने की शूट कर लीजिए, छोटी छोटी क्लिप शूट कर लीजिए, इंस्टाग्राम का भी सेम शूट कर लीजिए और उसको प्रमोशन के लिए चला दीजिए। अब equipment cost, equipment cost में आपको मोबाइल की एक ज़रूरत होगी जो एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए।
उसके अलावा के ओ टी प्रिंटर की ज़रूरत होगी, जिस पे ऑर्डर आता है तो आप बिल लगा कर देंगे। लैपटॉप या सिस्टम की आपको ज़रूरत होगी, पीसी की ज़रूरत होगी आठ हज़ार रुपये की। अगर आप पीसी नहीं भी लेना चाहते तो एंड्रॉयड मोबाइल से और के ओ टी प्रिंटर से बिल वगैरह निकल जाते हैं, क्योंकि के ओ टी प्रिंटर आज के टाइम में वाईफाई कनेक्ट आते हैं तो मोबाइल पे जो आपका ऑर्डर आएगा उसकी आप बिल निकाल सकते हैं। इसकी हमने कॉस्ट ली है छब्बीस हज़ार रुपये के अराउंड। इसलिए रहे हैं वहाँ पे आपको थोड़ी बहुत कंस्ट्रक्शन वगैरह करानी पड़ेगी, वाटर टैंक वगैरह होगा, लेबर कॉस्ट लगेगी। आप पाइप डलवा रहे हैं सीवेज की तो उसकी कॉस्ट अलग लगेगी, रैक्स वगैरह लगा रहे हैं सामने वॉल्स पे तो उन, उनकी कॉस्ट अलग लगेगी। तो उसके लिए हमने बीस हज़ार रुपये के अराउंड कॉस्ट ली है Construction Cost. जितने एलिमेंट्स अभी हमने कैलकुलेट किए थे, place of kitchen, licence required, electricity bill, equipment cost, packing material, overhead cost, online platform fees, marketing and data, equipment cost और Construction Cost. इसके अंदर हमारा जो टोटल कॉस्टिंग आ रही है एक cloud kitchen को रन करने के लिए सिक्स लाख समथिंग आ रही है या फाइव लाख समथिंग अप्रॉक्सीमेटली बोल सकते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली आप छः लाख रुपए के अंदर अपनी cloud kitchen स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर इक्विपमेंट्स जो है पुराने यूज़ करते हैं तो इसके अंदर दो लाख रुपए का वेरिएशन आ जाएगा, दो लाख और कम हो जाएंगे, चार लाख रुपए के अराउंड आपको छः महीने की रनिंग कॉस्ट आएगी ही आएगी, इससे कम रनिंग कॉस्ट नहीं आएगी। आप अगर घर से चलाते हो तो आप यूटेंसिल्स वगैरह आपको नहीं लेने पड़ेंगे, कमर कमर्शियल इक्विपमेंट्स वगैरह नहीं लेने पड़ेंगे, लेकिन घर से चलाने में दो से तीन महीने से ज़्यादा आप नहीं चला पाओगे। घर पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, इवन नेबर को प्रॉब्लम्स आती हैं, नेबर्स इशू करते हैं, आपको भी इशू आते हैं, फैमिलीज़ वगैरह से भी इशू आते हैं। तो I don't think so कि आपको घर से रन करना चाहिए बिज़नेस को, अगर आपके पास सेपरेट जगह नहीं है तो। आप शॉप से रन कीजिए, बहुत इजीली रन होगा। पुराना इक्विपमेंट डालते हैं तो पुराना डालिए, चार लाख रुपए तक पुराने इक्विपमेंट में आपकी कॉस्ट आ जाएगी cloud kitchen की। और अगर नहीं डालते हैं तो पाँच लाख अस्सी हज़ार, पाँच लाख नब्बे हज़ार रुपये के अप्रॉक्सीमेटली छः महीने की रनिंग कॉस्ट आएगी आपकी। इस रनिंग कॉस्ट के अंदर जो आप अर्निंग कर रहे हैं वो वो अलग है। फेमस cloud kitchen है रीबल्स फूड के नाम से। इनके काफ़ी सारे रीबल्स फूड एक कंपनी है, इनके ग्यारह cloud kitchen है जो दिल्ली एनसीआर में, मुंबई में, ऑल ओवर इंडिया के अंदर एट प्रेजेंट टाइम काम कर रहे हैं। आपने नाम सुने भी होंगे। इनके टोटल ग्यारह आउटलेट हैं, साढ़े चार सौ लोकेशन आउटलेट्स हैं इनके एट प्रेजेंट टाइम इंडिया के अंदर अलग अलग लोकेशंस पे। 2011 के अंदर ये खुली थी और उस टाइम स्विगी जोमेटो नहीं थे, तो ये अपने ऑर्डर जो है ट्विटर वगैरह से लेते थे। इनका पॉपुलर रेस्टोरेंट है फॉसीज, ओवन स्टोरी, बिरयानी। ये रेस्टोरेंट की लिस्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये इनकी रेस्टोरेंट्स हैं। इसमें से किसी ना किसी से रेस्टोरेंट से आपने खाया होगा। स्ले हो गया, ओवन स्टोरी हो गया, लंच बॉक्स हो गया, फासोज इनका बहुत फेमस रेस्टोरेंट है, बिरयानी व्यूज़, लंच बॉक्स।
ये मार्केट लीडर है आज के टाइम। जब आप cloud kitchen खोलने जाते हो सबसे बड़ा बड़ा क्वेश्चन आता है कि इसको शेफलेस मॉडल पे कन्वर्ट कर सकते हैं। एक किचन के लिए आप उसको शेफलेस मॉडल पे कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, उसमें बहुत दिक्कत आती है, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम फेस होंगी। अगर आपसे एक से ज़्यादा है किचन्स हैं तो आप उसको शेफलेस मॉडल्स पे कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे ग्रेवी वगैरह एक जगह बना लिया, स्टैंडर्ड्स वगैरह मेंटेन कर लिए, ये सब चीज़ें आप तब कर सकते हैं जब एक से ज़्यादा आउटलेट हैं। अगर आपका एक ही आउटलेट है तो उस पर शेफलेस पे नहीं जा सकते आप। आप स्टैंडर्ड्स वगैरह मेंटेन कर सकते हैं लेकिन शेफलेस पे फिर भी नहीं जा सकते हैं। उसके लिए अगर आप ये बोलते हैं कि आप रेडी टू ईट मटेरियल लेके आते हैं, रेडी टू ईट ग्रेवी लेके आते हैं, रेडी टू ईट फूड लेके आते हैं शेफलेस के लिए, तो कस्टमर को टेस्ट वो जनरेट नहीं हो पाता है। कस्टमर को घर का खाना चाहिए, डिब्बा का फूड नहीं चाहिए। तो उसके लिए भी आपको क्या कहते हैं, आप डिब्बे फूड ला के आपको वो टेस्ट नहीं दे सकते हैं। तो I suggest कि आप पंद्रह से बीस हज़ार रुपये का बढ़िया शेफ़ रखिए जो कि स्किल्ड हो। यहाँ पे आपको कॉस्टिंग बता बचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। आपकी कोई क्वेरी है तो आप मैसेज में पूछ सकते हैं। अगर आपको अपना cloud kitchen सेटअप करना है तो आप मेरे से cloud kitchen में क्या कॉस्टिंग आएगी, क्या क्या आपका मेन्यू होगा, ये सब चीज़ें आप मेरे से पूछ सकते हैं। कौन सी आपकी लोकेशन है, या लाइसेंस के लिए आपको क्या और कैसे करवाना है, तो आप ये भी सब पूछ सकते हैं। इफ़ आप आपसे नहीं होता तो आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं तो आप मैसेज में इनबॉक्स में बोल सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, उस पर टेक्स्ट करके भी पूछ सकते हैं। और हमारी एक नॉर्मल सी फ़ीस रहेगी, हम उस फ़ीस के अंदर आपका cloud kitchen पूरा सेटअप करवा देंगे। instagram link नीचे डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, बाय।